तो लगातार भेड़े का अतंग बना हुआ है कोशांबी में खबर है जहाँ पर यमुना के तराई वाले लाके में भेड़िया दिखा है विमार हूनी की चलते भाग भी नहीं पा रहा है लोगों ने वीडियो बना कर सूश्री मिडिया पर वारल किया है महेवा घाट थाना इलाके में यमुना के तराई इलाके का बताया जा रहा है ये वीडियो जहाँ पर हम आपको दिखा रहे हैं ये तस्वीरे बताया जा रहा है कि यमुना के तराई इलाके में भेड़िया दिखा है बेमार हूनी की चलते भाग भी नहीं पा रहा है लोगों करने के लिए इस वक्त दारा सिंग्व फोल लाइन पर मारसा जुड़ गए हैं आप दारा क्या जानकारी मिल रही है इसे लेकर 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 पिछले तीन दिनों से जिस तरह से आदम खोर भेडियों के द्वारा लगातार हमले किये जा रहा है जिसमें बच्चे समेथ चार लो नदी के तरही लाके में देखा गया है वहां आसपास लोगों को हजूम लग जाता है लेकिन हैरानी के बात है कि इस मामले की कानों कान बना कभी वन विभाग को नहीं चलिए वन विभाग अधिकारी सीधा सीधा इस मामले में पलना जारता है कि इस मामले की यमजाज उसके बाद इस माले मामले में अधिकारिक तोर पर करेंगे लेकिन जिस तरह से लोगों में दहसत है कि मासूम बच्चों कोई कोई अपना सिकार बनाते हैं वहीं अब आप तो यह भी देखरों के सामने आ रहा है कि बड़े लोगों पर भी हमला कर रहे हैं जिनकी 35 साल 40 साल है चरवाहे हैं या किसान या खेट में अपना कार कर रहे हैं तो उनपर भी अतायक कर रह थी इसमें वन भी भाग पूरी तरह से लापरवाही बरत रह अभी जिन जिन ग आओं में भेडियों के द्वारा हमला किये जाने के दावा ग्रामिलों के ओर से किया गया है वहां पर पिंजले भी नहीं लगाया गया लेकिन इस बीचे बड़ी खबार है कि डियम ने इस पूरे मामले पर संग्यान लिया है डियम ने कोशांदी के डिये फो राम सिंग यादो सी रिपोर्ट तलब किया है कि जिन जिन बिभाट को आपने पत्र जारी किया है कि जिन लोगों को काटा है किस जानवर के ओकाट में कि निसान तित तमाम बिंदूओं पर डियम ने रिपोर्ट मानी ऐसा माना जा रहा है कि जली इसमें आगे आतंकी वेडियों के खिलाप एक बड़ी कार राई जब ये वीडियो आ क्या अब तक कोई वन बिभाग की टीम वहां पर पहुंचे इस तरह की कोई सूचना है क्या और जो तस्वीरों में दिखाई दे रहा है वो कुछ-कुछ लकडबगे जैसा दिखाई दे रहा है कई बार ऐसा हुआ है कि भेडिये के डर से लोगों ने सियार को मार दिया है त वहां जाते हैं लेकिन हैरानी की बात है जब तक बन बिभाग के टीम वहां पहुnकती ही तब तक ग्रामिलों उसे मार देते हैं उसके बास से बंबिभाग के द्वार उचका पोस् diligence कराया जाता है कि यह जंगली सियार है इसी तरह मामला कल सामने आया ता जहां पर है जंग साथ ही अगर कहीं गाउं में ऐसे खुकार जंगली जानवर दीख रहे हैं तो उनको पकड़ने के लिए इनको पिरा लगाना चाहिए तमाम कारवाई की जानी चाहिए लेकिन तमाम जो जिम्मेदारियां यह अपने जिम्मेदारों से कहीं नहीं हैं तंब वेडिया समझकर उसे मार दे रहे हैं या खायल करते रहे हैं यह जो तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं अलग-अलग जगों से जहां पर भेडिये का हमला हुआ एक हमले में बच्चा भी खायल हुआ है यह कल देर रात-सुबई की खबर है। दो भेडिये एक साथ दिखाए दिये हैं एक जगा पर उनके location को trust किया गया है एक जगा पर भेडिया खेत में भागता दिखाए दिखाए दिया ड्रोन से भी भेडिये के तलाश चल रही है तमाम expert की team भी मौकिप पर मौझूद है लेकिन फिर भी अब तक भेडिया नहीं पक करार है और सभी यही सवाल कर रहे हैं कि आखिर कब होगा आतंक का अंत अब राइश में मैसी ब्लॉक में जहां पर भेडियों की दर्शत है वहाँ पर सूलर लाइट्स और दर्वाजे घरों के लड़ कवाए जा रहे हैं 30 से 35 प्रभावत गाउं में प्रशासन लोको को बचाने के लिए युद्वस्तर पर काम कर रहा है आपको दिखाते हैं कोलैला गाउं में ग्राउंड रिपोर्ट जहां पर 3 अगस्थ को मेडिये ने एक बच्चे को शिकार बनाया और इसके बाद वहां के क्या आलब है कि यहां पर घटना हुई थी हमको लगता है कि जब जुलाई के बाद अगर कोई पहली घटना हुई तो तीन अगस्थ को यहीं हुई सबसे पहली घटना उसके बाद से बिर एक कई घटनाय हुई दस घटनाय हो चुकि यह मार्ट से लेकर अब तक जिसमें से नौ बच्चे शिकार हुए हैं और हम पो लगता कि बच्चों का शिकार होने के पीछ पीछे सबसे बहुत वहां यहीं है नगर सो रहे हैं घर में गरवाई जा रहे हैं और जो हान लाइटे जैसे की राटम में दर्वाजे लगा जा रहे हैं इस गॉपने कितनी रबाजे लगा गए गए लगाए गए इन सु दरवाजे जो है सभी काओं में लग लग चुके हैं अच्छा हाँ क्रिटिकल के अपसे भी जो फन्न मिला है उसमें हमारी दस तो जो सोलर हमारी जो लाइट है हाई मास्क लाइट हैं और चालिस हमारी जो है सोलर स्टीट लाइट जो है लगवाई जा रही है आचा भी पूरी दिखाई जा सके और चारों तरफ रोश्य रहें कभी गाओं में जो बिजली गुल हो जाती है वह बहुत बली समस्या होती है और हमको लगता कि घटना हुई आप बता रहें कि पांच बज़े के आज पास उनकी माताजी बता रहें कि पांच बज़े के बीच में इननों संधे नहीं कि किसको उठा लेकर लेगा इस तरह का थोड़ा सा हुआ होगा माली जी कभी कभी जायर चेदरात में चली जाती है तो इस तरह सा कुछ हुआ हो सब लोग अपने निश्चिंत रहते थे लेकिन जब इस तब लोग फुरा सचेथ हुए तब लोग जो है एक्टिव हैं तब से हम लोग जितने भी जागरुक्ता रात को लोग हम लोग डूटी लगे हुए हैं फुरा प्रिशाइसान लगा हुए नोडल अजिकाई लगे नहीं है जो कि पूरे गाउंगा उच्छेत में जो है लोग जागर करकर के सबको अंदर सोने के लिए चाट पर सोने के लिए और रुकते हां पर चुटा सब्रेक के लिए चलता से रूंके